गुड मॉर्निंग स्टूडेंट तो जैसा कि क्लास फोर्थ में हमने सेकंड चैप्टर पढ़ लिया था तो चलिए आज Exercise कंप्लीट कर लेते हैं, ओके? तो सभी लोग अपनी टेक्स्ट बुक निकालेंगे, पेज नंबर टेन और नोटबुक भी निकाल लेंगे। तो सबसे पहले हम बुक पर टिक करेंगे, दिया गया है फर्स्ट क्वेश्चन, सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। आपको जो सही है उस पर टिक कर देना। आपने चैप्टर रीड किया है, आप कर सकते हो। चलिए करवा देते हैं। दिया गया है कलिंग युद्ध के पहले अशोक राजा कैसा था? अशोक कैसा राजा था? प्रजापालक था, कुशल शासक था, या न्यायी था, या फिर न्यायप्रिय था? तो आपने चैप्टर में पढ़ा है कि उसके पहले राजा कैसा था? क्रूर था, निरंकुश था और अन्यायी था। तो इस पर क्या कर देंगे हम? अन्यायी। इसका थर्ड नंबर करेक्ट हो जाएगा, तो टिक कर लीजिए। खा नंबर देखते हैं, अशोक को अपने बारे में सच किसने बताया? अशोक को किसने सच बताया अपने बारे में? चौथे कैदी ने। पहले, दूसरे, तीसरे ने तो झूठ बोला था, तो फर्स्ट ऑप्शन सही हो गया। फिर ग नंबर, चौथा कैदी दवाइयों की चोरी के लिए विवश क्यों हुआ था? फर्स्ट ऑप्शन है उसे चोरी की आदत थी, ना उसके पिता घायल थे, ना उससे दवा खाने की आदत थी, ना उसकी माँ बीमार थी। हाँ, ये वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया, तो आप फोर्थ नंबर पे टिक कर देंगे, ओके। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब कहानी के इस अनुच्छेद को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देना है, ओके। तो ये बीच से कोई स्टोरी का स्टैंजा है लिया गया है, बीच से एक पैराग्राफ ले लिया गया है, उससे क्वेश्चन बनाए गए हैं। तो आपको तो पता है, आपने तो पढ़ रखा है पहले ही, ठीक है। तो आप इसको एक बार और पढ़ लोगे, इसके बाद क्वेश्चन करेंगे। तो दिया गया है चौथा कैदी किससे बात कर रहा था। अब आपने स्टोरी पढ़ी है तो आपको पता ही है, तो आपको आंसर क्या राइट कर लेना है, चौथा कैदी राजा से बात कर रहा था। तो आप आंसर अगर इसमें आ जाता है आपका बुक में आंसर, तो आप बुक में कर लोगे, अगर नहीं आता है तो आपको नोटबुक पर करना है, ओके। चलिए, तो पहला चौथी, चौथा कैदी किससे बात कर रहा था? चौथा कैदी राजा से बात कर रहा था, आंसर इसका ये हो गया। फिर ख नंबर पे कैदी के परिवार में कौन-कौन थे? देखो दिया गया है घर में सिर्फ बूढ़ी माँ है, तो उसके परिवार में कौन थे? कैदी के परिवार में सिर्फ बूढ़ी माँ थी, ठीक है। कैदी ने क्या चुराया और क्यों? कैदी ने अपनी माँ की जान बचाने के लिए दवाइयाँ चुराई। क्यों चुराई? माँ की जान बचाने के लिए क्या चुराई? दवाइयाँ। दोनों आंसर हो गए। घ नंबर पर देखेंगे कैदी कहाँ पकड़ा गया था, तो उत्तर राइट करेंगे कैदी वैद्य की दुकान पे पकड़ा गया था। फिर पकड़े जाने पर कैदी को कहाँ रखा गया? पकड़े जाने पर कैदी को कारागार में रखा गया, यानी जेल में रखा गया। चलिए अब क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाते हैं, जिसमें हमें क्वेश्चन के आंसर देना है। तो आप यहाँ से क्वेश्चन नोट करेंगे और आंसर फिर राइट करेंगे, तो इसको नोट कर लेना है। क्वेश्चन नंबर थ्री, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ऐसे ही सेम राइट कर लेना है। का नंबर डालना है, क्वेश्चन राइट करना है। सम्राट अशोक ने कौन सा धर्म अपनाया?
ये सारे क्वेश्चन आप टेक्स्ट बुक से नोट करोगे, ओके। तो चलिए आंसर पर चलते हैं। ये सारे क्वेश्चन आपको टेक्स्ट बुक से नोट करने हैं। चलिए देख लेते हैं आंसर में क्या है। दिया गया है सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया था। फर्स्ट का आंसर क्या हो गया? सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया था, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप बुक से क्वेश्चन नोट कर लेंगे, ओके। चलिए नोट कर लीजिए। खा नंबर पर दिया गया है क्वेश्चन, कलिंग युद्ध के बाद अशोक किन गुणों के कारण प्रसिद्ध हुए? तो इसका आंसर हो जाएगा कलिंग युद्ध के बाद अशोक एक न्यायप्रिय, प्रजापालक, दयालु, कुशल शासक के रूप में प्रसिद्ध हुए, ओके। कैसे हुए थे वो? दया, दयालु भी हो गए थे, प्रजापालक भी हो गए थे, न्यायप्रिय भी हो गए थे और कुशल शासक के रूप में प्रसिद्ध हुए थे। कौन? ये कौन? सम्राट अशोक, ठीक है, कलिंग युद्ध के बाद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन पर दिया गया है, आप लोग राइट कर लीजिए बुक से। तीनों कैदी झूठ क्यों बोल रहे थे? तो आपको राइट कर लेना है, उत्तर हो जाएगा इसका अपने सम्राट को प्रभावित करने के लिए, ठीक है, तीनों कैदी झूठ बोल रहे थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चौथे कैदी को किससे, किसी से शिकायत क्यों नहीं थी? चौथे कैदी को किसी से शिकायत इसलिए नहीं थी क्योंकि उसने चोरी की। चोरी एक दंडनीय अपराध होता है, इसीलिए उसे राजा उसे सजा मिली, ओके, इसीलिए उसे सजा मिली थी। तो उसे मतलब कि ये अज्ञात था, उसको एहसास भी था, रियलाइज भी कर रहा था कि नहीं हाँ मैंने चोरी की है तो मुझे दंड मिलना चाहिए, इसमें कोई गलत नहीं है। चलिए अंगा नंबर देखते हैं। दिया गया है सम्राट अशोक ने चौथे कैदी को काम देने की बात क्यों कही? बुक से क्वेश्चन नोट कर लेना है। तो सम्राट अशोक ने चौथे कैदी को काम देने की बात इसलिए कही ताकि भविष्य में उसे कोई बुरा काम ना करना पड़े, ठीक है, क्योंकि उसके पास धन तो था नहीं तो भविष्य में बुरा काम कर सकता है, इसीलिए चौथे कैदी को सम्राट ने क्या दाने देने की बात करी? नौकरी यानी काम देने की बात करी। चलिए अब आ जाते हैं बुक पर। सभी लोग बुक फिर से निकाल लेंगे। देखिए दिया गया है व्याकरण बोध, यानी ग्रामर थोड़ा सा कर लेते हैं। दिया गया रा के रूप को जानिए और पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। जैसे माँ और रा आ, तो क्या हो गया? मरा, ठीक है, ये माँ हो गया और ये आधा रा हो गया और आ लग गया, तो ये क्या हो गया? मरा। और इधर दिया गया है फर, र, मतलब कि अर्फ बोल सकते हो आप, ठीक है। तो चलिए अब नीचे दिए गए हैं कुछ पाठ में आए स्वर सहित रा और स्वर रहित, जिसमें स्वर सहित रा है, मतलब जिसमें रा लगा है और जिसमें रा ऊपर की तरफ है, तो शब्दों को लिखना है। तो यहाँ एक वर्ड दिया गया है क्रूर, तो आपको अपने मन से बना देना है, जैसे सम्राट, प्रताप, प्रजा। नीचे दिया गया है जुर्म, ऊपर रा टंग, टंगेगा इस पे, तो क्या हो जाएगा? धर्म, कर्म, नर्क। आप अपने मन से भी राइट कर सकते हो जो आपको एग्जाम्पल आए। फिर देखो दिया गया है नीचे लिखे शब्दों के स्त्रीलिंग रूप चुनकर लिखना है। तो पहला दिया गया है कवि, कवि का क्या हो जाएगा? कवित्री। हेल्प बॉक्स दिए गया है तो उसी से देख के आपको कर लेना है। श्रीमान का हो गया श्रीमती, सेठ का हो गया सेठानी, सम्राट का साम्राज्ञी और वीर का वीरांगना एंड राजा का रानी हो गया। चलिए नेक्स्ट पेज पर आ जाइए। तो दिया गया है पढ़िए, समझिए और दो दो शब्द बनाइए। जैसे दिया गया है बौद्ध, उसी तरह दिया गया है प्रसिद्ध, शुद्ध, ठीक है। इसमें दिया गया है वैद्य, यानी द्या, द्या लाना है, ओके, विद्यालय वाला द्या, तो यहाँ पर क्या हो गया? नैवेद्य हो गया, विद्या हो गई। फिर द्वा लाना है, ठीक है, द्वारिका जैसे हो गया, द्वा वर्ड से बनाना है आपको, तो द्वार हो गया, द्वारा हो गया। इसके बाद मित्रता, त्रा वर्ड लाना है, तो शत्रुता, त्रिशूल, दो वर्ड हमने रख दिए। अब आपका हो जाता है Exercise पूरा कंप्लीट, ओके। तो चलिए अब नेक्स्ट वीडियो पर मिलेंगे आपकी नेक्स्ट Exercise के साथ, आपके नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तो सभी लोग अपनी नोटबुक कंप्लीट कर लेंगे और टेक्स्ट बुक से सारी चीज़ें राइट कर लेंगे, ओके। जो भी मतलब दिया गया है तो जो उस बुक, बुक में हो जाता है उसको तो नहीं राइट करना आपको, जो नहीं होता है उसको राइट कर लेना है।